हेलो दोस्तों, आज हम बनाएँगे कच्चे आलू और गेहूँ के आटे से इतना टेस्टी, क्रिस्पी और बहुत ही क्रंची नाश्ते की रेसिपी। और ये नाश्ता खाने में बहुत ही ज़्यादा चटपटा लगता है और बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी लगता है, ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से हल्का सा सॉफ्ट। और आप इसे कैसे भी खाएँगे ना, चाय या चटनी के साथ बहुत ही बढ़िया लगेगा। इसे ऐसे भी खाएँगे तो भी बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगेगा। इसके लिए हमने दो कच्चे आलू को अच्छे से छील कर धुल लिया हुआ है। अब इसे हम कद्दूकस कर लेंगे। तो बचा कर करना है दोस्तों, ताकि हाथ में लगे नहीं। तो इसे कद्दूकस कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, हमने इसे कद्दूकस कर लिया हुआ है। अब हम इसमें डालेंगे दो चम्मच कद्दूकस किया हुआ गाजर और इसमें एक छोटी सी प्याज को हमने लंबे लंबे स्लाइसेस में कट कर लिया हुआ है। और इसमें हम डालेंगे दो हरी मिर्च को बारीक कट करके लिया है और दो चम्मच डालेंगे हरी धनिया की पत्ती और इसमें हम डालेंगे एक साइड से मैगी मसाला और आधा चम्मच जीरा पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच अजवाइन डालेंगे, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच चाट मसाला डालेंगे और आधा चम्मच डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च, नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। और दो चम्मच इसमें हम डालेंगे कॉर्नफ्लोर। आप कॉर्नफ्लोर के जगह पर चावल का आटा ले सकते हैं या अरारोट ले सकते हैं। चार चम्मच हम डालेंगे गेहूँ का आटा और इन सारे चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो दोस्तों हमारा बाउल छोटा है तो इसे हम दूसरे बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है हमने। और इसमें अच्छे से इसे अच्छे से मैश करते हुए इसे हम मिक्स करेंगे अच्छे से मसलते हुए, ताकि ये अच्छी से मिक्स हो जाए प्रॉपर तरीके से। तो देख लीजिए दोस्तों, बिल्कुल ऐसे ही करना है हमें। चलिए हाथ को क्लीन कर लेते हैं और उसके बाद इसमें से एक हम लोई लेंगे, जैसे कि रोटी का लोई लेते हैं ना, बस उतना ही बड़ा लेना है, ज़्यादा बड़ा नहीं लेना है। और इसे हम टिक्की का शेप देंगे। देख सकते हैं दोस्तों, इस तरीके से बहुत आसान है ये नाश्ता बनाना। इस तरीके से सारे नाश्ते को बना लेंगे। तो चलिए फ्राई कर लेते हैं। मीडियम फ्लेम पे इसे हम फ्राई करेंगे। तो दोस्तों आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर हमारी वीडियो आपको थोड़ी सी भी पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा और प्यारा सा कमेंट ज़रूर करिएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। और इसे हम उलटते पलटते हुए अच्छा सा गोल्डन कलर आने तक इसे हम फ्राई कर लेंगे। तो देख सकते हैं दोस्तों, है ना बहुत आसान नाश्ता। इसे आप बच्चों के लंच के लिए भी बना सकते हैं या कभी भी हल्की फुल्की भूख लगी हो और आपको रोटी सब्जी बनाने का मन ना हो तो ये ज़रूर बना लीजिएगा, क्योंकि बहुत ही झटपट ये नाश्ता बनकर 10 मिनट में तैयार हो जाता है। तो बातों ही बातों में हमारा नाश्ता तैयार हो गया है। चलिए अब हम इसे सर्व करके दिखाते हैं। तो देखिए हमारा बहुत ही टेस्टी क्रिस्पी क्रंची नाश्ता बनकर तैयार हो गया है। आप इसे चाय या चटनी के साथ इसे ऐसे भी इंजॉय करिए दोस्तों। धन्यवाद, फिर मिलते हैं एक नई वीडियो।